आप सुन रहे हैं Aaj Tak Radio.
नमस्कार, ये है 29 मई का न्यूज़ पॉडकास्ट दिन भर। मैं हूँ अमन गुप्ता। सबसे पहले हेडलाइंस। कोरोना के सात हज़ार से अधिक नए मामले, दुनिया में नौवें नंबर पर है भारत।
पिछले एक हफ्ते में देखा जाए तो भारत में कोरोना के केसेस तकरीबन पाँच परसेंट से ऊपर हर रोज बढ़ रहे हैं।
साल भर रेंगती रही भारतीय अर्थव्यवस्था, जीडीपी दर सिर्फ चार दशमलव दो फीसदी।
हेडलाइन डेटा हमको मिल रहा है जिस पर सबका इंतजार था वो खासा निराशाजनक दिखाई दे रहा है। ये प्री कोविड डेटा है।
छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी का 75 साल की उम्र में हुआ निधन।
अजीत जोगी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने थे पहले, जब छत्तीसगढ़ का फॉर्मेशन हुआ था, और उनके चुनाव में दिग्विजय सिंह ने मदद की थी।
कार्यक्रम में आपको बताएंगे मैकमोहन रेखा के बारे में, लेकिन सबसे पहले सुनिए मुख्य समाचार।
नमस्कार, मुख्य समाचारों के साथ मैं माधुरी। पश्चिम बंगाल में 1 जून से खुलेंगे सभी धार्मिक स्थल और 8 जून से सभी निजी और सरकारी कर्मचारी काम पर लौटेंगे। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री अजीत जोगी का आज निधन हो गया। वे 70 साल के थे और कई दिन से रायपुर के अस्पताल में भर्ती थे। कोरोना संकट और लॉकडाउन पर गृह मंत्री अमित शाह ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बैठक की। भारत के बाद अब चीन ने भी अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की भारत चीन विवाद पर मध्यस्थता की पेशकश ठुकरा दी है। सीबीआई ने दिल्ली के निजामुद्दीन इलाके में स्थित मरकज के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। आंध्र प्रदेश की हाईकोर्ट ने एन रमेश कुमार को राज्य चुनाव आयुक्त के पद पर बहाल करने का आदेश दिया। रेल मंत्रालय ने नए दिशा निर्देश जारी किए, जिनके अनुसार गंभीर बीमारी से परेशान लोगों को रेल यात्रा नहीं करने की अपील की है। बोस्टन मैराथन 124 साल के इतिहास में पहली बार रद्द हो गई है और मौसम विभाग ने कहा है कि मॉनसून 1 जून को केरल में दस्तक देगा।
Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहां।
कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों में भारत अब दुनिया में नौवें नंबर पर आ गया है। बीते 24 घंटों में रिकॉर्ड सात हज़ार चार सौ छियासठ नए मामले सामने आए हैं, जबकि 175 लोगों की मौत हुई है। दिल्ली में कल से 1000 से अधिक नए मामले सामने आए हैं और संक्रमण के मामले में राजधानी दिल्ली अब मुंबई के बाद देश में दूसरे नंबर पर है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने आज एक प्रेस वार्ता में लोगों को अस्पताल न आने की सलाह दी है।
है वो इसलिए क्योंकि पेशेंट्स बढ़ रहे हैं, पूरे देश में बढ़ रहे हैं, पूरी दुनिया में भी बढ़े हैं, लेकिन दिल्ली में अच्छी चीज़ यह है कि पेशेंट्स ठीक भी हो रहे हैं। ठीक होने का रेट करीब करीब 50 परसेंट है, 50 परसेंट के करीब ठीक भी होते जा रहे हैं। और जो लोग पेशेंट बने हैं, जो लोग कोरोना से ग्रसित हुए हैं, उसमें भी देश में भी ये देखने को मिल रहा है, दुनिया भर में भी देखने को मिला है और दिल्ली भी इसका उदाहरण बनती जा रही है कि 80 से 90 परसेंट लोग होम क्वारंटाइन में रह के ठीक हो जा रहे हैं, रिकवर कर जा रहे हैं, हॉस्पिटल आने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग अगर कोरोना टेस्ट में पॉजिटिव पाए जाते हैं तो उनकी फैमिली में, उनके आस पड़ोस में पैनिक हो जाता है कि अब तो इनको हॉस्पिटल जाना पड़ेगा, हॉस्पिटल में भर्ती करा देना चाहिए। बिल्कुल पैनिक में ना आए। अगर कोई छोटा मोटा खांसी बुखार भी है या बिल्कुल कोई सिम्टम नहीं है, आपको हॉस्पिटल आने की कतई जरूरत नहीं है। डॉक्टर्स की भी ये एडवाइस है, भारत सरकार की गाइडलाइंस भी यही है, आपको बिल्कुल हॉस्पिटल आने की जरूरत नहीं है। आप एकदम अपने घर में एक कमरे, अगर कमरा अलग से है तो कमरा कर लीजिए, उस कमरे में रह लीजिए आइसोलेशन में। कमरा नहीं भी है तो अलग एक एक्सक्लूसिव कमरा नहीं भी अरेंज हो पा रहा है तो एक्सक्लूसिव बेड पे अपने रहिए।
बीते एक हफ्ते से कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। नए मामलों की तादाद रोजाना पाँच हजार से अधिक रही है और अब भारत दुनिया में नौवें नंबर पर आ गया है। क्या कहते हैं कोरोना के ये आंकड़े और हमारे लिए क्या हैं संकेत? यही समझने के लिए मैंने बात की आज तक के डेटा जर्नलिस्ट दीपू राय से और पूछा कि बीते एक हफ्ते में लगातार कोरोना संक्रमण के जो मामले बढ़ रहे हैं उनके आंकड़ों पर नजर डालें तो ताज़ा स्थिति क्या है।
पिछले एक हफ्ते में देखा जाए तो भारत में कोरोना के केसेस तकरीबन पाँच परसेंट से ऊपर हर रोज बढ़ रहे हैं और अभी ये केसेस हमारे यहाँ एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ निन्यानवे के आसपास पहुँच चुका है। और पूरी दुनिया के जो टॉप टेन कंट्री जहाँ पे कोरोना के केसेस हैं उस पर नज़र डालें तो इंडिया जो है नौवें पोजीशन पहुँच गया, अभी तक वो दसवें पोजीशन पर था, उसने टर्की को पीछे छोड़ दिया है। और इस तरह से देखा जाए तो कल सात हज़ार चार सौ छियासठ नए केसेस जो आज नंबर रिलीज किया है हेल्थ मिनिस्ट्री ने, उसमें सात हज़ार चार सौ छियासठ केसेस उसने एक दिन में रिकॉर्ड किया है। और इसी तरह से डेथ्स का अगर देखा जाए तो चार हज़ार सात सौ छः डेथ्स अभी तक हो चुकी हैं इंडिया में। तकरीबन आज एक तरह से देखा जाए कि ये रेशियो लगातार बढ़ता जा रहा है और ये सबसे बड़ा चैलेंज सरकार के लिए यही है कि डेथ का रेशियो कैसे इतना ज़्यादा बढ़ रहा है। ओवरऑल देखा जाए कि लास्ट फाइव डेज में जो केसेस बढ़े हैं वो तैंतीस हज़ार नौ सौ तिरसठ के आसपास बढ़े हैं केवल पाँच दिन में, और इन्हीं पाँच दिनों के दौरान आठ सौ तैंतालीस डेथ्स हुई हैं। कुल मिलाकर के चार हज़ार से ऊपर के डेथ का आंकड़ा पहुंच चुका है। लेकिन सवाल है कि जो जो माइग्रेटेड लेबरर्स हैं वो जो वापस आए हैं और नए नए जो ग्रीन जोन थे वो अब रेड में कन्वर्ट हो रहे हैं। ऑफिशियली हालांकि अभी इसका ऐलान नहीं किया गया है कि रेड जोन्स की संख्या बढ़ी है, लेकिन जो आ, सरकार ने मई फर्स्ट में रेड और ग्रीन और ऑरेंज का डिफिनेशन दिया था, उसमें ग्रीन जोन में लगातार नंबर बढ़ते गए हैं, केसेस के नए केसेस इमर्ज किए हैं। कुछ कुछ जगहों पे सौ परसेंट से ज़्यादा केसेस इमर्ज किए हैं और नए उड़ीसा जैसे स्टेट में भी नए केसेस सामने आ रहे हैं। तो आ, सवाल है कि कंट्रोल तो कोरोना पर अभी नहीं हो पाया है, लेकिन ये भी नहीं लग रहा है कि आने वाले कुछ समय में इसकी रफ्तार धीमी पड़ने वाली है, क्योंकि जो डबलिंग रेट है वो नो डाउट देखने में बेस रेट की वजह से, जो बेस नंबर है उसकी वजह से लगता है कि तेरह या चौदह दिन में केसेस डबल हो रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात है, लेकिन उसका एक्चुअल इम्पैक्ट कुछ खास नहीं हो रहा है।
दीपू, मुंबई के बाद अब दिल्ली में सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमित हैं। बड़े शहरों का क्या हाल है? क्या ये कहा जा सकता है कि शहरी भारत में स्थिति ज्यादा गंभीर है?
पिछले 24 घंटे में देखा जाए तो दिल्ली गुजरात को पीछे छोड़ चुका है। गुजरात एक तरह से सेकेंड स्टेट था इंडिया में जहां सबसे ज़्यादा केसेज कोरोना के पाए गए थे, महाराष्ट्र के बाद और उसके बाद तमिलनाडु। लेकिन अब दिल्ली ओवरटेक कर लिया है गुजरात को, क्योंकि पिछले 24 घंटों में करीब 1024 नए केसेस दिल्ली में रिकॉर्ड किए गए हैं। तो डेली जो केसेस रिकॉर्ड किया गया है पूरे इंडिया में 7000 से ऊपर उनकी संख्या है, तकरीबन साढ़े सात हज़ार कहा जाए, और ये एक बिगेस्ट जंप है अब तक का इंडिया में, जहाँ पे कि टोटल करीब एक लाख पैंसठ हज़ार सात सौ निन्यानवे के आसपास केस पहुँच चुके हैं और साढ़े सात, चार दशमलव सात परसेंट की ये ग्रोथ है। डेथ टोल में भी तकरीबन एक सौ अठहत्तर नए डेथ फैटेलिटीज़ रिकॉर्ड की गई है पिछले 24 घंटे में। और इस तरह से देखा जाए तो इंडिया में रिकवरी का जो रेट है वो बयालीस पर, बयालीस परसेंट के आसपास है और डेथ रेट 2.8%। तो आप ओवरऑल देखा जाए जो नए केसेज आ रहे हैं, सबसे बड़ा पैरामीटर नए केसेस का है, जो कि तकरीबन छः से सात हज़ार के आसपास पिछले एक हफ्ते से पहुंच रहा है नए केसेस का, और इसी वजह से पाँच दिनों में तैंतीस हज़ार से ऊपर नए केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। और एक तरह से देखा जाए कि इंडिया में जो लगातार अगर देखा जाए कि फाइव डेज एवरेज मूविंग है वो फोर पॉइंट सेवन परसेंट के हिसाब से जो नए केसेज हैं वो शो कर रहा है। लेकिन जो ओवरऑल लगातार ट्रेंड जो बढ़ रहा है वो कभी ऐसा नहीं हुआ कि इंडिया में आ, कोई मेजर ड्रॉप हुआ है पर डे केसेस के मामले में। एक्टिव केसेस की जहाँ तक संख्या है वो 89,987 है।
शुक्रिया दीपू राय। मौजूदा लॉकडाउन 31 मई को खत्म हो जाएगा, लेकिन चार दौर के लॉकडाउन के बाद भी कोरोना संक्रमण के मामलों की रफ्तार बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में लॉकडाउन पाँच की संभावना बनती नजर आ रही है। इसी को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गृहमंत्री अमित शाह के साथ मंथन में लगे हैं और इस बैठक में अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री की तरफ से आए सुझावों पर विचार भी किया जा रहा है। लॉकडाउन के पांचवें चरण को शुरू करने पर क्या है मुख्यमंत्रियों की राय, बता रही हैं हमारी सहयोगी आशिता सेठ।
देश में कोरोना मामलों का आंकड़ा डेढ़ लाख को पार कर चुका है और वहीं 31 मई को देश में लॉकडाउन चार भी खत्म होने वाला है। ऐसे में लॉकडाउन पाँच को लेकर भारत सरकार ने चिंतन शुरू कर दिया है।
हर लॉकडाउन की शुरुआत में जैसे राज्य के मुख्यमंत्रियों से केंद्र सरकार राय लेती है, इस बार भी ऐसा किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह के साथ हुई बातचीत में देश की राजधानी दिल्ली से लेकर कोरोना का गढ़ बने महाराष्ट्र समेत कई मुख्यमंत्रियों ने अपनी अपनी राय दी है। लॉकडाउन पाँच को लेकर दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने बताया कि दिल्ली सरकार अभी ऐसी जगहों को बंद रखना चाहती है जहां बड़ी संख्या में लोग एकजुट होते हैं, जैसे सिनेमा हॉल। इसके साथ ही स्कूल और कॉलेज भी अभी नहीं खोले जाने की मांग केंद्र सरकार से की गई है। गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने लॉकडाउन को 15 दिन और बढ़ाए जाने की मांग की है। साथ ही अपनी कुछ और राय भी भारत सरकार को दी है।
मुझे लगता है कि ये लॉकडाउन जिस स्थिति में है उस स्थिति से आगे पंद्रह दिन तक, पंद्रह जून तक बढ़ सकता है। लेकिन फिर भी हमारी कोशिश ये है, एक दो तीन चीज़ रिलैक्सेशन देना चाहिए। जो दो तीन चीज़ रिलैक्सेशन हमने चाहता कि गोवा में रेस्टोरेंट के लिए with the social distancing fifty percent of the capacity ये हमारी डिमांड रहेगी। जिम लोगों में ज़्यादा करके लोगों का कहना है कि जिम स्टार्ट होना चाहिए।
कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खत लिखकर चौथा लॉकडाउन खत्म होने के बाद एक जून से धार्मिक स्थल खोलने की इजाजत मांगी है। उनके मुताबिक अगर केंद्र सरकार से अनुमति मिलती है तो राज्य में मंदिर, मस्जिद और चर्च खोल दिए जाएंगे। साथ ही येदियुरप्पा की तरफ से ये विनती भी की गई है कि जिन राज्यों में कोरोना के मामले ज्यादा हैं, उन राज्यों से सीमित संख्या में फ्लाइट्स कर्नाटक भेजी जाएं। कई राज्य सरकारें स्कूल खोलने की भी मांग कर रही हैं ताकि एकेडमिक कैलेंडर पर ज्यादा असर ना पड़े। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ऐलान किया है कि राज्य में एक जुलाई से सभी स्कूल खुलेंगे, जबकि उत्तराखंड सरकार ने 15 जून के बाद स्कूलों को क्वारंटीन सेंटर ना बनाए जाने के लिए कहा है। कर्नाटक और हरियाणा के मुख्यमंत्रियों ने भी जल्द स्कूल खोलने की इजाजत मांगी है। हिमाचल सरकार ने जिला दंडाधिकारियों को धारा 144 के तहत संबंधित जिलों में स्थिति के मुताबिक 30 जून 2020 तक कर्फ्यू बढ़ाने के लिए कह दिया है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे राज्य की स्थिति को देखते हुए 31 मई के बाद भी लॉकडाउन बढ़ाने के पक्ष में हैं, लेकिन एनसीपी प्रमुख शरद पवार लॉकडाउन में कई तरह की ढील की मांग कर रहे हैं, जिनमें से एक सरकारी कर्मचारियों की आवाजाही के लिए मुंबई लोकल चलाने की मांग शामिल है। लॉकडाउन लगाने को लेकर यूं तो हरियाणा अक्सर केंद्र सरकार के फैसले के साथ चलता है, लेकिन गृह राज्य मंत्री अनिल विज की राय है कि प्रदेश में लॉकडाउन पाँच लगना चाहिए, जिसकी वजह विज ने एनसीआर से हरियाणा में बढ़ रहे कोरोना पॉजिटिव केसेस को बताया है। सभी मुख्यमंत्रियों ने अपनी कई राय और मांगों को केंद्र सरकार तक पहुंचा दिया है, लेकिन देश में जहां से सबसे ज्यादा कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं, उन पर सरकार का फोकस इस बार ज्यादा होने की बात कही जा रही है। आशिता सेठ, Aaj Tak Radio.
लोगों को घर पहुंचाने के लिए ट्रेन चलाई गई। ट्रेनों ने लोगों को घर भी पहुंचाया, मगर कई लोगों की जिंदगी का सफर इस सफर में ही खत्म हो गया। उन्होंने घर ही नहीं देखा। रेलवे ने कहा कि इन लोगों ने दम इसलिए तोड़ा क्योंकि वो पहले से बीमार थे। इन श्रमिक स्पेशल गाड़ियों के अलावा रेलवे अब जून से और गाड़ियां चलाने जा रहा है। इनके लिए कुछ नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। अधिक जानकारी दे रही हैं हमारी सहयोगी माधुरी।
हर भले आदमी की एक रेल होती है जो माँ के घर की ओर जाती है, सीटी बजाती हुई, धुआं उड़ाती हुई। कवि आलोक धनवा की ये पंक्तियां हैं। मगर अब ट्रेन ऐसी कहाँ है? अव्वल तो ट्रेन चल ही नहीं रही थी और जो चल रही थी वो खचाखच यात्रियों से भरी हुई, और जो चल रही हैं वो खचाखच यात्रियों से भरी हैं। रास्ता भटक कर देर से घर पहुंच रही हैं। कुछ लोग पहुंचे तो कुछ लोग कांधों पर सवार होकर घर पहुंचे। कई लोगों की इस दौरान मौत की खबर आई। गर्मी, भूख, प्यास ने इन सब की जान ले ली ऐसी एक रेल यात्रा के दौरान। लेकिन रेलवे ने कहा कि ये सब लोग किसी न किसी बीमारी से घिरे हुए थे जो लोग मारे गए। इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे थे जो अपनी किसी गंभीर बीमारी का इलाज करवाने शहर गए थे और लॉकडाउन में वहीं फंस गए। अगर कोई गरीब आदमी बड़े शहर में फंसा हो जहां उसका कोई ठिकाना ना हो, तो ये भी सोचने वाली बात है कि वो कैसे रहा होगा। अनजान शहर में कहाँ रहा होगा, कितना मानसिक तनाव उसने झेला होगा, दिल कितना कच्चा पड़ गया होगा। क्या इसकी भी कोई जांच कराई जा सकती है? बहरहाल रेल मंत्रालय ने एक एक आदमी की मौत पर विस्तार से सफाई दी है। निर्देश दिए हैं कि अब कोई भी बीमार व्यक्ति रेल की यात्रा नहीं करेगा। आने वाली 1 जून से 200 और पैसेंजर ट्रेन चलाई जाएंगी। इनके टिकट्स की बुकिंग परसों 31 मई से शुरू हो जाएगी। पहले की तरह ही तत्काल और करंट बुकिंग शुरू हो जाएगी। पार्सल बुकिंग सेवा भी शुरू हो जाएगी, यानी घर जाने के अब और ज्यादा रास्ते खुल जाएंगे। सब सुरक्षित घर को लौट सकेंगे। माधुरी, Aaj Tak radio.
Corona virus महामारी ने अर्थव्यवस्था ठप कर दी है। इसी बीच केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने साल 2019-20 के लिए जीडीपी के आंकड़े जारी कर दिए हैं। पूरे वित्त वर्ष की बात करें तो जीडीपी की दर सिर्फ चार दशमलव दो फीसदी ही रही। वहीं सरकार ने दर पाँच फीसदी तक रहने का अनुमान जारी किया था, यानी आंकड़े सरकार के अनुमान से भी जीरो दशमलव आठ फीसदी कम है। अधिक जानकारी दे रहे हैं इंडिया टुडे हिंदी पत्रिका के एडिटर अंशुमान तिवारी।
जीडीपी के आंकड़े हमारे पास अभी अभी आए हैं, उनका विस्तृत विश्लेषण अभी करना बाकी है, पर जो हेडलाइन डेटा हमको मिल रहा है जिस पर सबका इंतजार था वो खासा निराशाजनक दिखाई दे रहा है। ये प्री कोविड डेटा है, यानी कोविड की का लॉकडाउन शुरू होने से पहले का आंकड़ा है। साल की आखिरी तिमाही में, पिछले वित्त वर्ष की आखिरी तिमाही में भारत की विकास दर तीन दशमलव एक फीसदी रही है, यानी पिछले पूरे साल में भारत की विकास दर चार, केवल चार दशमलव दो फीसदी है, जो पांच फीसदी के, के स्तर से भी काफी नी-, काफी नीचे है और ग्यारह साल के न्यूनतम स्तर पर है। सनद ध्यान रहे कि आ, जो आखिरी तिमाही थी उसके आखिरी सात दिनों में लॉकडाउन लगा था और अब अप्रैल से जून की तिमाही में भारत की आर्थिक विकास दर पच्चीस फ़ीसदी, शून्य से पच्चीस फ़ीसदी नीचे तक गिरने का खतरा है और इस वित्त वर्ष में भारत की विकास दर पूरी तरह नकारात्मक होने की की आशंका है। इससे दो चीज़, दो संकेत मिल रहे हैं। एक संकेत तो ये मिल रहे हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था कोविड के आने से पहले ही गहरी मंदी में फंसी हुई थी और उसके बाद कोविड आया है, तो इसलिए हमारे लिए दोहरी मुसीबत है, दोहरा दोहरा दोहरी मुश्किल है। और दूसरा ये कि चूंकि अर्थव्यवस्था में मंदी के गए और ढांचागत मंदी की समस्याएं पहले से मौजूद थी, इसलिए इस साल भारतीय अर्थव्यवस्था को निकलने के लिए और उस मंदी से बाहर आने के लिए में गहरी मेहनत करनी पड़ेगी और सरकार को अपने प्रयास कई गुने ज्यादा बढ़ाने पड़ेंगे यदि भारतीय अर्थव्यवस्था को वापसी करनी है।
शुक्रिया अंशुमान तिवारी। और अब बात भारत चीन विवाद की। भारत चीन विवाद पर ट्रंप की मध्यस्थता का ऑफर भारत ने ठुकरा दिया है, लेकिन इसी बीच अमेरिकी राष्ट्रपति ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से उन्होंने बात की, मगर वो बैड मूड में थे। जबकि विदेश मंत्रालय से खबर आ रही है कि मोदी और ट्रंप के बीच अप्रैल के बाद कोई बात ही नहीं हुई है। इस बीच भारत चीन बॉर्डर पर क्या स्थिति बनी हुई है, ताज़ा जानकारी दे रही हैं माधुरी।
भारत के बाद चीन ने भी अमेरिका का दोनों देशों के बीच मध्यस्थता का प्रस्ताव ठुकरा दिया है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि भारत और चीन किसी भी आपसी विवाद को बातचीत के सहारे हल कर सकते हैं। ऐसे में किसी तीसरे देश की इस विवाद में जरूरत नहीं है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट कर ये ऑफर किया था। इसके बाद कल भारत ने भी जवाब दे दिया कि दोनों देश आपस में इस मुद्दे को सुलझा सकते हैं। उधर राष्ट्रपति ट्रंप ने कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कॉल किया था, मगर प्रधानमंत्री से उनकी बात ज्यादा नहीं हुई क्योंकि उनका मूड खराब था।
Two countries with 1.4 billion people, two countries with very powerful uh, militaries, and India's not happy, and probably China's not happy. But I can tell you, I did speak to uh, Prime Minister Modi. He's not, he's not uh, in a good mood about what's going on with China.
इस पर आज फिर से भारत के विदेश मंत्रालय ने स्पष्ट किया कि दोनों देशों के प्रमुखों के बीच अप्रैल के बाद कोई बातचीत हुई ही नहीं है। फिलहाल दोनों देशों की सेनाएं लद्दाख में आमने सामने हैं। मई महीने की शुरुआत में चीन की ओर से यहां पहले घुसपैठ की कोशिश की गई, जिसके बाद दोनों देशों के सैनिकों में झड़प हुई और हाथापाई तक की नौबत पहुंच गई। चीन की ओर से लद्दाख के पास सैनिकों की संख्या बढ़ाकर पाँच हजार के करीब कर दी गई और जवाब में भारत ने भी लद्दाख में सैनिकों की संख्या को बढ़ाया है। माधुरी, Aaj Tak Radio.
वहीं भारत चीन सीमा पर तनातनी के बीच एक बार फिर मैकमोहन रेखा का महत्व बढ़ गया है। दोनों देशों के बीच सीमा विवाद पुराना है और इस रेखा का इतिहास भी कई पड़ावों से होकर गुजरा है। क्या है मैकमोहन लाइन और इसे क्यों नहीं मानता है चीन, बता रहे हैं आनंद श्रीवास्तव।
पिछले काफी दिनों से भारत और चीन के बीच तनातनी का माहौल बना हुआ है। दोनों देशों के बीच ये खटपट सीमा विवाद को लेकर है।
वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास दोनों देशों के सैनिकों की हलचल बढ़ गई है। गलवान घाटी में चीन ने पिछले दो सप्ताह के भीतर करीब सौ टेंट लगा दिए हैं। वो मशीनरी भी यहाँ ला रहा है, जो शायद बंकर्स बनाने में इस्तेमाल हो। भारत भी पैंगोंग झील और गलवान घाटी में सैनिकों की तैनाती लगातार बढ़ा रहा है। कई इलाकों में भारत की स्थिति चीन से बेहतर है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी की ताजा सैटेलाइट तस्वीरों से इस महीने के तीसरे हफ्ते में अक्साई चीन क्षेत्र में मूवमेंट के संकेत मिलते हैं। अक्साई चीन लद्दाख का वो हिस्सा है जिस पर चीन ने उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद से कब्जा कर रखा है, जबकि भारत पश्चिमी सेक्टर में अक्साई चीन पर अपना दावा करता है। भारत और चीन 3488 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करते हैं। ये सीमा जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश से होकर गुजरती है। ये तीन सेक्टरों में बटी हुई है। पश्चिमी सेक्टर यानी जम्मू कश्मीर, मिडिल सेक्टर यानी हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड और पूर्वी सेक्टर यानी सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। चीन पूर्वी सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश को दक्षिणी तिब्बत का हिस्सा बताते हुए अपना दावा करता है। चीन तिब्बत और अरुणाचल प्रदेश के बीच की मैकमोहन रेखा को ये कहते हुए मानने से इनकार करता है कि 1914 में जब ब्रिटिश भारत और तिब्बत के प्रतिनिधियों ने ये समझौता किया था, तब वो वहाँ मौजूद नहीं था। हमने Rajiv Gandhi National Institute for Youth Development के प्रोफेसर और इंडियन पॉलिटिकल साइंस एसोसिएशन के सदस्य डॉक्टर इंद्रजीत सिंह सोढ़ी से समझने की कोशिश की कि मैकमोहन रेखा क्या है और इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है।
1914 का साल शिमला में एक सम्मेलन हुआ जिसमें तीन देश आए, ब्रिटेन, चीन और तिब्बत। इस सम्मेलन में सीमा से जुड़े हुए कुछ अहम फैसले हुए। तब ब्रिटेन के भारतीय साम्राज्य में विदेश सचिव सर हेनरी मैकमोहन ने ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच लगभग 890 किलोमीटर लंबी एक सीमा खींची। इस सीमा रेखा को नाम मिला मैकमोहन लाइन। इसमें तवांग, जो कि अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा था, को ब्रिटिश भारत का हिस्सा माना गया। मैकमोहन लाइन के पश्चिम में है भूटान और पूर्व में ब्रह्मपुत्र नदी का ग्रेट बैंड है।
भारत चीन विवाद के बीच चीन की ओर से आज एक बयान आया है कि वो भारत के साथ बातचीत के जरिए सभी मुद्दे सुलझा लेगा। देखना होगा कि आने वाले दिनों में दोनों देश क्या रणनीति अपनाते हैं। आनंद श्रीवास्तव, Aaj Tak Radio.
कोरोना महामारी किस कदर दुनिया के कई विकसित और विकासशील देशों पर कहर बरपा रही है, ये हर दिन सामने आते आंकड़ों से साफ है। लेकिन इस स्थिति में उन देशों की बात करनी भी ज़रूरी है जिन्होंने कोरोना से निपटने में मिसाल पेश की है। ऐसा ही छोटा सा देश है अफ्रीका का नामीबिया, जो इन दिनों चर्चा में है। यहाँ कोरोना से एक भी मौत नहीं हुई है। अधिक जानकारी दे रही हैं आशिता सेठ।
अमेरिका, ब्राजील, रूस, Spain, UK, Italy, France, Germany, तुर्की और अब तो भारत भी दुनिया की कोरोना टॉप टेन इस लिस्ट में अपनी जगह बना चुका है। यानी बड़ी आबादी और बड़े देशों में कोरोना का संकट लगातार जारी है। लेकिन इस स्थिति में उन छोटे देशों का हाल भी जानना उतना ही जरूरी है जिनसे बहुत कुछ सीखा जा सकता है। इन्हीं में से एक है नामीबिया। करीब 25 लाख की आबादी वाले इस दक्षिण पश्चिमी अफ्रीकी देश में कोरोना के कुल मामलों की संख्या सिर्फ 22 दर्ज की गई है, जिनमें से 14 ठीक भी हो चुके हैं और फिलहाल किसी को भी कोरोना की वजह से अपनी जान नहीं गंवानी पड़ी है। इस हैरानी भरे आंकड़े को सुनने के बाद ये सोचना लाजमी है कि आखिर नामीबिया जैसे छोटे और विकासशील देश ने ये सब कैसे कर दिखाया। तो उसके लिए सरकार की नीतियों और लोगों के अनुशासन की दाद दी जानी चाहिए। अब जब कोरोना के मामले नियंत्रण में हैं तो नामीबिया के राष्ट्रपति हेज गिनगोब ने 2 जून से लेवल 4 लॉकडाउन सिस्टम में ढील देते हुए इसे लेवल 3 पर लाने का फैसला किया है। इसी के तहत देश में आर्थिक और सामाजिक गतिविधियों के लिए लॉकडाउन में ढील देने की बात कही गई है। ऐसे में सवाल ये है कि नामीबिया ने कोविड नाइन्टीन पर ये जीत कैसे हासिल की? तो इसकी सबसे बड़ी वजह है देश के सरकारी और गैर सरकारी स्टेक होल्डर्स का मिलकर काम करना। दूसरे देशों में फैलते कोरोना मामलों से सीख लेते हुए नामीबिया की सरकार ने स्टेक होल्डर्स की राय पर अमल किया और उनसे मिले टेक्निकल सपोर्ट को इस्तेमाल किया। राष्ट्रपति के प्रवक्ता के मुताबिक 13 मार्च को देश में जैसे ही कोविड नाइन्टीन के पहले दो मामले सामने आए, वैसे ही राष्ट्रपति गिनगोब ने अगले 10 घंटों में तेजी से फैसले लेते हुए दोहा और अदीस अबाबा को आने और जाने वाली सभी तरह की यात्रा पर बैन लगा दिया। राष्ट्रपति की तरफ से देश में आपातकाल को ये कहते हुए लागू कर दिया गया कि सरकार की पहली प्राथमिकता नामीबिया के लोगों का स्वास्थ्य है। कोरोना देश में ना फैले, इसके लिए 24 मार्च से 30 दिन तक सभी देशों की यात्रा पर बैन भी लगा दिया गया। इस दौरान देश में मौजूद नामीबिया के नागरिकों के कहीं भी आने जाने पर रोक लगाई गई। नामीबिया के स्वास्थ्य मंत्री के मुताबिक लॉकडाउन के दौरान बॉर्डर पर फंसे उन्हीं लोगों को देश की सीमा में प्रवेश की अनुमति दी गई जिनका काम राष्ट्रहित के लिए बेहद जरूरी था, जिसके बाद उन्हें 14 दिन के क्वारंटीन में भी रखा गया। मिड मार्च में पहली बार नामीबिया में कोरोना का पहला मामला सामने आया था, लेकिन ऐसे कुछ कड़े कदम उठाकर रिपब्लिक ऑफ नामीबिया ने कोरोना महामारी को फैलने से रोका और 17 अप्रैल से 21 मई यानी 45 दिन गुजरने के बाद भी कोई नया कोरोना केस रिकॉर्ड नहीं किया गया है। हालांकि 22 मई के बाद कुछ कोरोना मामले सामने आए हैं, लेकिन उन पर भी तेजी से काम चल रहा है। नामीबिया का मिशन है कोरोना को हर हाल में हराना। आशिता सेठ, Aaj Tak Radio.
इंजीनियर, अध्यापक, आईपीएस और आईएएस की नौकरी से लेकर मुख्यमंत्री तक का सफ़र तय करने वाले अजीत जोगी नहीं रहे। चौहत्तर साल की उम्र में आज उनका निधन हो गया। अपने आप को सपनों का सौदागर कहने वाले अजीत जोगी के राजनीतिक जीवन से जुड़े किस्से सुना रहे हैं मंजीत ठाकुर।
अजीत जोगी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने थे पहले, जब छत्तीसगढ़ का फॉर्मेशन हुआ था, और उनके चुनाव में दिग्विजय सिंह ने मदद की थी। ये बड़ा दिलचस्प किस्सा इसलिए है क्योंकि दिग्विजय सिंह के जब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तो इसी अजीत जोगी ने उनके खिलाफ उनको अपदस्थ करने के लिए एक बड़ा अभियान चलाया था और तब इस बदले में दिग्विजय सिंह ने साठ एमएलए के दस्तखत से एक ऐसा हलफनामा चलवाया था जिसमें ये दावा किया गया था कि अजीत जोगी जनजातीय समुदाय से हैं ही नहीं। लेकिन जब छत्तीसगढ़ बना और छत्तीसगढ़ में ऐसा दिग्विजय सिंह को लगा कि वहां का मुख्यमंत्री पद किसी उनके राजनीतिक विरोधी के पास जा सकता है, तो तब दोनों दुश्मन एक हो गए थे। ये बड़ा दिलचस्प किस्सा है। जोगी का जब शपथ ग्रहण समारोह हुआ तो दिग्विजय सिंह ही उन्हें मंच तक लेकर गए। उन्होंने राज्यपाल डीएन सहाय से कहा कि अब शपथ ग्रहण की प्रक्रिया शुरू की जाए। तो ये जो दृश्य था ये लोगों को चकित करने वाला था, क्योंकि सबको मालूम था कि किस तरह से इन दोनों के बीच में सियासी दुश्मनी चल रही है। जब छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री चुनने की बारी आई, हालांकि ये कहा जाता है कि विधायक दल के लोग चुनते हैं, लेकिन सबको पता है कि राजनीतिक दल किस तरह से काम करते हैं। तो तीन पर्यवेक्षक भेजे गए थे दिल्ली से, दिग्विजय सिंह, प्रभाकर राव और गुलाम नबी आजाद। टीवी चैनल्स जब ये लोग पहुंचे तो टीवी चैनल्स ने ये खबर चलाई कि सोनिया गांधी ने जोगी को अपना उम्मीदवार चुन लिया है। इससे वहां पर जो ट्राइबल लीडरशिप था, महेंद्र कर्मा थे, वो बड़े उग्र हो गए। विद्याचरण शुक्ल एक वहां पर एक और कैंडिडेट थे, उनके पास 20 एमएलए का सपोर्ट था। उन्हें ये लगा कि अगर इन विधायकों को सोनिया के फैसले का पता चल गया या उस पर ये ज्यादा रिएक्ट कर गया तो उनको साथ रखना मुश्किल होगा। 30 अक्टूबर 2000 की बात है। दिग्विजय सिंह ने विधायकों की एक औपचारिक बैठक बुलाई, जो तुरंत नया नया मुख्यमंत्री आवास बना ही था, रेनोवेट हुआ था। उन्होंने खुले तौर पर कहा कि अजीत जोगी मेरे उम्मीदवार हैं, मैंने आला कमान को वचन दिया है कि मैं उनको निर्वाचित करने में अपनी पूरी शक्ति लगा दूंगा। और इसके बाद अगर आला कमान को वचन दिग्विजय सिंह ने दे दिया है, तब तो फिर बाकी जो वहां के विधायक हैं उनके लिए तो ये चुनाव ही खत्म हो गया था। तब वहां पर जो लोग, जिन लोगों ने और भी प्रस्ताव रखे, उनमें विद्याचरण शुक्ल के पक्ष में आठ, श्यामाचरण शुक्ल के पक्ष में तीन, चार और महेंद्र कर्मा के पक्ष में तीन लोगों ने हाथ उठाए। उसमें एक भी नाम अजीत जोगी का प्रस्ताव किसी ने नहीं रखा था। जो तैंतीस बचे विधायक थे, जो कुल मिलाकर अड़तालीस थे इनके यहाँ से, उनमें सभी लोगों ने दिग्विजय सिंह पर आस्था जताई थी। इकतीस अक्टूबर को कांग्रेस विधायक दल की बैठक हुई।
जब वहाँ वोटिंग हुई तो सात विधायक अनुपस्थित थे, मतलब मैं एक दिन बाद की बात कह रहा हूँ। अजीत जोगी के नाम पर इकतालीस वोट मिले, साथ में तीन निर्दलीय और गोंडवा, गोंडवाना पार्टी है वहाँ पर, उन्होंने भी समर्थन देने की बात कही और इस तरह अजीत जोगी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने। विद्याचरण शुक्ल और आदिवासी नेता अरविंद नेताम का लेकिन फिर जब एक बार अजीत जोगी मुख्यमंत्री बन गए छत्तीसगढ़ के, उसके बाद क्या हुआ ये तो सबको पता है। और एक बड़ा ये चुना जाना, इस तरह से वहाँ पर वो एक प्रशासनिक अधिकारी थे, उसका अनुभव एक तरह से सोनिया गांधी का अप्रत्यक्ष समर्थन जैसा कि होता ही है, और इन सब चीजों ने अजीत जोगी की राह आसान की और उसके बाद एक सियासी कद्दावर नेता के तौर पर और भी ज्यादा उभरे।
अजीत जोगी को याद कर रहे थे इंडिया टुडे हिंदी पत्रिका के विशेष संवाददाता मंजीत ठाकुर। दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बॉब वेटन का निधन हो गया है। वो 112 साल के थे। पिछले रिकॉर्ड धारक जापान के चितेत्सु वतानाबे के निधन के बाद उन्हें गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने इस खिताब से नवाजा था। आइए जानते हैं उनके बारे में कुछ खास बातें।
Well, thank you. That's wonderful.
ये आवाज़ आपको अब नहीं सुनाई देगी। ये आवाज़ है दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति बॉब वेटन की, जिनका 112 साल की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने एक दशक तक दुनिया को बदलते देखा था। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड ने बॉब को दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के खिताब से नवाजा। 112 साल की उम्र में भी चेहरे पर मुस्कुराहट और जिंदगी जीने का जज्बा हमें बहुत कुछ सिखाता है। हम जहाँ कभी अपनी नौकरी तो कभी अपनी ख्वाहिशों को लेकर परेशान रहते हैं, वहीं बॉब ने अपनी जिंदगी को पूरी जिंदा दिली से जिया।
I've never been someone who said, uh, you know, I want to climb Everest or sail around the world.
मैं कभी ऐसा इंसान नहीं रहा जिसने कहा हो कि उसे माउंट एवरेस्ट क्लाइंब करना है या पूरी दुनिया में घूमना है। जिंदगी ने मुझे जब जब जो दिया मैंने उसका वैसे ही स्वागत किया। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड को दिए बॉब के इस इंटरव्यू को जब मैं देख रही थी तो पूरा वक्त एक मुस्कुराहट सी मेरे चेहरे पर अपने आप ही बनी हुई थी। कहते हैं ना, स्माइल्स आर कॉन्टेजियस। 112 साल की उम्र में भी जो पॉजिटिविटी बॉब की आँखों में नजर आती थी वो सच में किसी सीख से कम नहीं है। बॉब के परिवार वालों ने कहा कि परिवार के लिए उनकी उम्र आश्चर्यजनक थी, वो जिंदगी जीने में रुचि रखते थे।
Mumps, measles, whooping cough and whatnot as a child. Survived.
मैं कई चोटों, फ्लू, इन्फ्लुएंजा का शिकार हुआ हूँ। इसके अलावा मुझे मलेरिया भी हो चुका है। 2-3 ऑपरेशन भी हुए हैं। अब तक मुझे मर जाना चाहिए था, लेकिन मेरी जिजीविषा मौत पर भारी पड़ गई। बॉब का जन्म 29 मार्च 1908 में ईस्ट यॉर्कशायर में हुआ था और उनकी शादी 1937 में हुई। एग्नेस और बॉब के 3 बच्चे भी हैं। उनके 3 ग्रैंड चिल्ड्रन और 25 ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन हैं।
उनका दूसरा बेडरूम एक वर्कशॉप जैसा था, जहां उन्होंने फर्नीचर, विंड मिल और दूसरे तरह के सामान रखे हुए थे।
But I'm basically an engineer, so making things.
मैं पेशे से इंजीनियर हूँ, इसलिए कुछ ना कुछ बनाते रहना मेरे अंदर नेचुरली आता है। जब उन्हें गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से नवाजा गया तो उन्होंने कहा,
I never expected to be that. It's a new record to me. The only
मैंने कभी उम्मीद नहीं की थी कि मुझे ये मिलेगा। मेरे लिए ये रिकॉर्ड नया है। अपना जो रिकॉर्ड मुझे याद है वो स्कूल के स्पोर्ट्स डे के दौरान हाई जंप में मिला रिकॉर्ड है। मुझे ये अवार्ड देने के लिए आपका शुक्रिया। कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण उन्होंने अपना आखिरी जन्मदिन घर पर ही मनाया था। वो कैंसर से भी पीड़ित थे। घर वालों के अनुसार उनकी मौत सुबह सोते वक्त हुई। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। गरिमा बुधानी, Aaj Tak Radio.
और अब सुनते हैं बाजार का हाल हमारे मार्केट एक्सपर्ट शुभम शंखधर से।
भारतीय शेयर बाजार में आज लगातार तीसरे दिन बढ़त देखने को मिली। सेंसेक्स और निफ्टी दोनों ही सूचकांक आज बढ़त के साथ बंद हुए। निफ्टी में करीब एक फ़ीसदी की बढ़त देखने को मिली, जबकि सेंसेक्स करीब दशमलव सात ज़ीरो प्रतिशत की बढ़त के साथ बंद हुआ। अंकों के लिहाज से देखें तो सेंसेक्स 223 अंकों की बढ़त के साथ बत्तीस हज़ार चार सौ चौबीस के स्तर पर और निफ्टी 90 अंकों की बढ़त के साथ पचानवे सौ अस्सी के स्तर पर बंद हुआ। चौरानवे सौ के ऊपर टिकने के बाद ये तमाम विशेषज्ञ उम्मीद मान रहे थे कि निफ्टी में और आगे की बढ़त देखने को मिल सकती है और आज वही हुआ। करीब पचानवे सौ अस्सी के स्तर पर इस हफ्ते की वीकली क्लोजिंग आई है। अगले हफ्ते भी ये बढ़त जारी रह सकती है। मिड कैप शेयरों की बात करें तो आज वहाँ भी अच्छा उछाल देखने को मिला। 143 अंकों की बढ़त थी निफ्टी मिड कैप इंडेक्स में, तेरह हज़ार दो सौ तिहत्तर के स्तर पर यह बंद हुआ। बैंकिंग शेयरों में भी अच्छी बढ़त देखने को मिली। आज जून सीरीज की शुरुआत थी। कल मई सीरीज की एक्सपायरी के बाद आज जून सीरीज की शुरुआत का पहला जो कारोबारी सत्र था वो अच्छा रहा। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एफ आईज और डी आईज पिछले तीन दिन से लगातार बाजार में खरीदारी कर रहे हैं। इस यही कारण है कि बाजार में लगातार बढ़त देखने को मिल रही है। सेक्टर के हिसाब से आज बात करें तो बैंकिंग शेयरों में, ऑयल एंड गैस में, ऑटोमोबाइल में, यूटिलिटी यूटिलिटी शेयरों में, chemical, engineering, metal mining, pharmaceutical सभी शेयरों में बढ़त थी। केवल जो गिरावट थी वो आज IT शेयरों में थी और टेलीकॉम शेयरों में कुछ गिरावट थी। अगर स्टॉक्स के हिसाब से देखें तो सेंसेक्स में शुमार तीस शेयरों में जो आ, सबसे ज़्यादा बढ़त थी वो ओएनजीसी में थी, करीब साढ़े पाँच फीसदी की बढ़त। Bajaj auto, ITC, Sun Pharma, Nestle, Larsen, Hero MotoCorp, Maruti Suzuki, Asian Paint, UltraTech cement, ये तमाम ऐसे शेयर थे जो बढ़त के साथ बंद हुए। जबकि आज जो गिरावट थी वो Kotak Mahindra bank, Reliance, M and M, Titan, TCS, Bharti Airtel, Axis bank और इन्फोसिस के शेयरों में आज गिरावट देखने को मिली। सबसे ज़्यादा गिरावट वाला जो शेयर था वो आज इन्फोसिस था, जिसमें दो फीसदी से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली।
शुक्रिया शुभम शंखधर। अब बारी है खेल समाचार की।
खेल खबरों के साथ मैं आनंद श्रीवास्तव। कोरोना संकट के बीच अलग अलग देशों की फुटबॉल लीग फिर से शुरू हो रही है। तीन महीने के बाद इंग्लिश प्रीमियर लीग फुटबॉल की 17 जून से वापसी हो रही है। मार्च में जब लीग निलंबित की गई थी, तब लिवरपूल मैनचेस्टर सिटी से 25 अंक आगे था और दो मैचों में जीत दर्ज कर वो 1990 के बाद पहली बार इंग्लिश प्रीमियर लीग का चैंपियन बन जाएगा। इटली की फुटबॉल लीग सेरेया 20 जून से शुरू होगी। इटली सरकार ने लीग को फिर से शुरू करने को अपनी मंजूरी दे दी है। 20 में से 16 टीमों ने लीग को 13 जून से फिर से शुरू करने के पक्ष में अपना मत दिया था। सेरिया में अभी 12 राउंड के मैच और खेले जाने हैं। फ़िलहाल अंक तालिका में यूवेंटस तिरसठ अंक के साथ टॉप पर है। विश्व बैडमिंटन महासंघ ने जूनियर विश्व चैंपियनशिप को नई तारीखों के साथ कराने का फैसला किया है। ये चैंपियनशिप इस साल सितंबर में न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में होनी थी, लेकिन अब ये टूर्नामेंट 11 से 24 जनवरी 2021 के बीच खेला जाएगा। इस टूर्नामेंट से पहले विश्व जूनियर मिश्रित टीम चैंपियनशिप का आयोजन होगा, जो 11 से 16 जनवरी के बीच खेली जाएगी। कोरोना महामारी के कारण छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल अब अनिश्चित काल के लिए टाल दिए गए हैं। ये खेल अक्टूबर नवंबर में गोवा में होने थे। भारतीय ओलंपिक संघ ने हाल ही में गोवा सरकार से कहा था कि वो इस साल 20 अक्टूबर से 4 नवंबर के बीच राष्ट्रीय खेलों का आयोजन करे। पिछले राष्ट्रीय खेल केरल में 2015 में हुए थे। बोस्टन मैराथन 124 साल के इतिहास में पहली बार रद्द हो गई है। इस मैराथन का आयोजन 14 अप्रैल 2020 को होना था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से इसे सितंबर तक के लिए स्थगित कर दिया गया था। अब इस मैराथन को पहली बार रद्द कर दिया गया है। फुटबॉल दिल्ली ने आज कहा कि वो एक कैपिटल कप का आयोजन करेगा और इसमें भाग लेने के लिए इंडियन सुपर लीग और आई लीग की टीमों को आमंत्रित किया जाएगा। फुटबॉल दिल्ली की कार्यकारी समिति की कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए बैठक हुई, जिसमें दिल्ली में कैपिटल कप शुरू करने का फैसला किया गया। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने आज स्वीकार किया है कि कोविड 19 महामारी के कारण अक्टूबर नवंबर में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप का होना तय नहीं है, जिससे उसे राजस्व का काफ़ी नुकसान हो सकता है। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के मुख्य कार्यकारी केविन रॉबर्ट्स ने माना कि इस प्रतियोगिता के आयोजन के साथ खतरे भी जुड़े हैं। आईसीसी ने इस प्रतियोगिता पर फैसला 10 जून तक के लिए टाल दिया है।
Aaj Tak radio Aaj Tak dot in slash radio ये हमारा पता है। लेकिन हम आपके पसंदीदा ऑडियो प्लेटफॉर्म्स पर भी हैं। Google podcast, Apple podcast, Spotify, Jio Saavn जैसे ठिकानों पर भी आप हमें सुन सकते हैं। और अगर YouTube आपकी पसंदीदा जगह है तो वहां पर भी हमें सब्सक्राइब कीजिए। Aaj Tak Radio सुनता है सारा जहां।
और अब वक्त है आपसे विदा लेने का। दिन भर में आज इतना ही। Aaj Tak Radio के पॉडकास्ट आप लोग खूब सराह रहे हैं। आप हमसे सोशल मीडिया के तमाम प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक, ट्विटर, Instagram और यूट्यूब पर भी जुड़ सकते हैं। इसके अलावा अपने सुझाव और कार्यक्रम का फीडबैक रेडियो एट आज तक डॉट कॉम पर भी भेजिए। अब आपसे सोमवार को होगी फिर से मुलाकात। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और अमन गुप्ता को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।